हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Kuwait Hindi News. कुवैत से कुछ इम्पोर्टेंट अपडेट है मिनिस्ट्री ऑफ कुवैत के तरफ से। सबसे पहले देख लेते हैं जो हालात है वह कोविड नाइन्टीन के कारण ही है। पहले 24 घंटे में उनतीस सौ निन्यानवे केस आया है। उसके अलावा कर्फ्यू और एयरपोर्ट को लेकर अपडेट है। जीसीसी कंट्री 24 घंटा में पंद्रह हज़ार नया केसों की संख्या है। इसके अंदर छः कंट्री को मेंशन किया गया है। कतर के अंदर 24 घंटे में तीन हज़ार चार सौ सत्तासी केस, सऊदी अरबिया के अंदर 3460 नया केस, उसके बाद दुबई में दो हज़ार सात सौ उनसठ केस, ओमान के अंदर नौ हज़ार छः सड़सठ केस की संख्या है। कुवैत से एक अच्छा अपडेट आ रहा है। कुवैत कैबिनेट की तरफ से बताया गया है कि अभी कोई कर्फ्यू और लॉकडाउन लगाने का नहीं है, क्योंकि केस की संख्या नॉर्मली है और डेथ की संख्या कम है, इसलिए लॉकडाउन और कर्फ्यू को लेकर कोई प्लान नहीं है। एयरपोर्ट को लेकर जो लोग आ रहे हैं उनको अभी कोई दिक्कत नहीं है। और कुवैत से जाने के लिए सेम प्रोसीजर है, पीसीआर टेस्ट कराना पड़ेगा। उसके अलावा यात्रा करने से 24 घंटा पहले आपको एयर सुविधा फॉर्म को भरना पड़ेगा। उसके अंदर आपको कहाँ से यात्रा कर रहे हैं, क्या काम कर करते हैं, कब का फ़्लाइट है, बोर्डिंग नंबर पूरा डिटेल भरना पड़ेगा। यही नॉर्मल प्रोसीजर है इंडिया जाने का। कुवैत में बढ़ते हुए कोरोना के कारण अभी तक पाँच लाख चालीस हज़ार लोगों ने बूस्टर डोज ले लिया है। जो लोग बूस्टर डोज नहीं लिए हैं वह बूस्टर डोज जाकर ले सकते हैं। सफ़र जाना चाहते हैं वह लोग थोड़ा वेट करें, क्योंकि बढ़ते हुए कोरोना के कारण बाद में पाबंदी भी लग सकती है। हालात ठीक हो जाए फिर जा जाने के लिए जा सकते हैं, कोई पाबंदी नहीं है, लेकिन कुछ ऐसा हुआ तो आने से आने में प्रॉब्लम हो सकता है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।